Guys welcome back to my channel. मैं नीतू एक बार फिर हाजिर हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को ईज़िली मिल पाए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ दाल बाफले। ये राजस्थान की एक स्पेशल थाली है। तो चलिए अब हम दाल बाफले की recipe देख लेते हैं। बाफले बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका आटा रेडी करना है। आटे के लिए मैंने यहाँ पे दरदरा पिसा हुआ आटा लिया है। ये रोटी बनाने वाला आटा नहीं है, बाफले या फिर बाटी बनाने के लिए आपको अलग से दरदरा आटा पिसवा लेना है। यहाँ पे मैंने यूज़ किया एक बड़ा चम्मच रवा, अजवाइन, हल्दी पाउडर, नमक और मैंने थोड़ा सा हींग ऐड किया है, इसलिए बाफले में एक अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। और अब मैं इसे हाथ की हेल्प से अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो सारी चीज़ें आटे में अच्छी तरीके से मिक्स हो गई हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक बड़ा चम्मच ऑयल। इसे भी मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। तो ऑयल भी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक बड़ा चम्मच दही। ये घर की जमी हुई दही है, दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। आप रवे की जगह पर मक्के का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो दही मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और इसका मैंने एक साइड टाइट सा डो तैयार कर लिया है और इस आटे को मैं 30 मिनट तक रेस्ट होने के लिए छोड़ देती हूँ। तो यहाँ मैंने दाल भी पका ली है, ये सिर्फ तुअर की दाल है। तो आटा हमारा रेडी हो चुका है, पानी मैंने बॉईल होने के लिए रख दिया है और अब इस आटे को मैं इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ और इसकी मैं इस तरीके से गोलियाँ बना लूँगी। पानी बॉईल हो चुका है, मैंने इसमें एक छोटा चम्मच घी ऐड किया है ताकि बाफले जब हम इसमें डालें तो बाफले आपस में ना चिपके। और अब इन बाफलों को मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आपको पूरे बाफले एक साथ नहीं डालने हैं क्योंकि बाफले जब उबलते हैं तो वो उन्हें फूलने के लिए जगह चाहिए होती है। लगभग 10 मिनट तक मैं इन्हें उबाल लूँगी पानी में। 10 मिनट हो चुके हैं, बाफले सिक चुके हैं, पानी में बॉईल हो चुके हैं बाफले अच्छी तरीके से। तो अब मैं इसे मैं इसे निकाल लेती हूँ बाहर और इसे मैं ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है बाटी मेकर, जिसे मैंने प्री हीट होने के लिए रख दिया है गैस पे। लगभग 10 मिनट तक मैं इसे प्री हीट होने दूँगी। तो बाटी मेकर प्री हीट हो चुकी है, तो अब मैं सारे बाफलों को इसमें इस तरीके से रख दूँगी।
और लगभग दस मिनट तक मैं इसे इस तरीके से सेक लेती हूँ। दस मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बाफले बिल्कुल फूल चुके हैं और इसे मैं इस तरीके से पलट कर दूसरे साइड भी सेक लेती हूँ। गैस का फ्लेम अब हमें लो ही रखना है। तो इसे मैं पाँच मिनट और सेक लूँगी। यहाँ पे अब मैं दाल में एक तड़का लगा देती हूँ क्योंकि बाफले में दाल फ्राई वाली ही अच्छी लगती है। तो गैस में मैंने कढ़ाई रख दी है, उसमें मैंने ऑयल ऐड कर दिया है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी हींग, जीरा। यहाँ पे मैंने ऐड किया है राई के दाने और अब मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। लहसुन की क्वांटिटी मैंने थोड़ी सी ज़्यादा रखी है क्योंकि इससे दाल में एक अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी करी पत्ता। इसे मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी बारीक कटा हुआ टमाटर। इसे मैं अच्छी तरीके से चला लूँगी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच के लगभग लाल मिर्च पाउडर। और टमाटर को आपको तब तक पकाना है जब तक टमाटर गल नहीं जाते। टमाटर गल चुके हैं तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी दाल। तो इसे मैं अच्छे तरीके से चला लेती हूँ। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और ज़्यादा और डाल सकते हैं, तो मैंने नमक और डाल दिया इसमें। और एक अच्छा सा बॉईल आने तक हमें दाल को पका लेना है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी धनिया की पत्ती और इसे मैं चला लेती हूँ। दाल भी हमारी रेडी हो चुकी है और इधर बाफले भी सिक चुके हैं। बहुत ही इजी प्रोसेस होती है, बहुत ही आसानी से आप इसे घर पे बना सकते हैं। और दाल बाफलों का टेस्ट जो है वो आता है घी से, तो इसमें मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में घी ऐड कर देती हूँ। जिसे घी नहीं पसंद है वो बाफलों को उबालने के बाद डायरेक्ट कढ़ाई में फ्राई भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बाफले बहुत ही सॉफ्ट बने हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो अगर आपको ये डिश पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।